So let us do this question. Question कह रहा है कि हमारे पास एक क्यूब है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको पता लगाना है। इसके अंदर एक एयर बबल है। अगर हम ऊपर से देखते हैं तो एयर बबल हमको इस सरफेस से फाइव सेंटीमीटर पे दिखाई देता है और यहाँ से नीचे से अगर देखते हैं तो सेवन सेंटीमीटर पे दिखाई देता है। ठीक है, हम मान लेते हैं कि एक्चुअल जो पोजीशन है एयर बबल की वो एक्स है, मतलब यहाँ से एक्स दूरी पे एक्चुअली प्रेजेंट है वो, तो यहाँ से कितनी डिस्टेंस पे होगा वो फिफ्टीन माइनस एक्स पे, क्योंकि टोटल जो इसके जो हाइट है वो फिफ्टीन है, ठीक है ना, क्यूब है। तो क्वेश्चन कह रहा है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताओ। तो देखो ऊपर से अगर हम इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं तो मैंने मान लिया कि ऊपर से ही एक्चुअल में एक्स डिस्टेंस नीचे है, ठीक है ना, इस सरफेस से। तो होगा कि यहाँ पे बबल से रेज बाहर निकलेंगी, ठीक है ना, और हमारी आइज तक पहुँचेंगी। तो रिफ्रैक्शन होगा, इस प्लेन सरफेस से रिफ्रैक्शन होगा। तो जब भी प्लेन सरफेस से रिफ्रैक्शन होता है हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं v equals to mu two by mu one mu two by mu one into x. यहाँ पे म्यू टू क्या है, जहाँ पे रिफ्रैक्टेड रेज प्रेजेंट होती हैं वो वाला मीडियम। तो इस एयर बबल से रेज बाहर आएंगी, एयर के एयर के अंदर आएंगी ना, इस मीडियम से बाहर निकल के, तो एयर हो जाएगा अपना म्यू टू, ठीक है ना। तो म्यू टू की जगह आ जाएगी वैल्यू वन। तो इंसिडेंट रेज इस मीडियम में प्रेजेंट थी, इस क्यूब में, तो म्यू वन की जगह आ जाएगा म्यू, जिसकी वैल्यू हमको क्वेश्चन में फाइंड करनी है। वी, वी मतलब इसकी हमको इमेज कहाँ दिखाई दे रही है, क्वेश्चन ने ऑलरेडी बता रखा है ऊपर से देखने पे इसकी जो रियल डेप्थ जो है वो हमको पता नहीं है, लेकिन जो इसकी एपरेंट डेप्थ है यानी कि जो इसकी इमेज हमको दिखाई देती है जो, जो फेक है वो हमको इस सरफेस से फाइव सेंटीमीटर नीचे, तो यहाँ पे हम वी की जगह फाइव पुट कर देंगे और एक्चुअल हमने इसकी पोजीशन जो है वो एक्स मान ही ली है। यहाँ पे यू आता है फॉर्मूले में, तो मैं यहाँ पे फॉर्मूले में यू लिख देता हूँ। सो यहाँ पे मैं यू लिख देता हूँ, ठीक है। तो यू की जगह अपना आ जाएगा एक्स, क्योंकि हमने मान लिया यहाँ से एक्स डिस्टेंस में एक्चुअली वो प्रेजेंट है ऑब्जेक्ट, यानी कि एयर बबल। वही हम सेम चीज़ नीचे से देखने पे लगा देते हैं फॉर्मूला। तो नीचे से देखने पे हमको कहाँ दिखता है ये एपरेंट कहाँ दिखता है, यानी कि इसकी इमेज कहाँ दिखती है हमको, इमेज दिखती है सेवन सेंटीमीटर पे। फिर, फिर से वही म्यू टू की जगह वन आ जाएगा, म्यू वन की जगह म्यू आ जाएगा, और यहाँ से कितनी दूर होगा ये एक्चुअली फिफ्टीन माइनस एक्स, क्योंकि ऊपर से अगर एक्स है तो नीचे से फिफ्टीन माइनस एक्स पे होगा, ठीक है। और फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन आ गई अपने पास, इसको मल्टीप्लाई करेंगे seven mu equals to fifteen minus x हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स क्या आ जाएगा अपने पास, फिफ्टीन माइनस सेवन म्यू आ जाएगा अपने पास एक्स की वैल्यू, ठीक है ना। तो अब अपने पास x की वैल्यू आ चुकी है, तो ये x की वैल्यू को फिर यहाँ पुट कर देते हैं अपन, ठीक है। तो हो जाएगा five equals to fifteen minus seven mu upon में म्यू, और इसको यहाँ फाइव म्यू मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फाइव म्यू बन जाएगा। तो five mu equals to fifteen minus seven mu, है ना। सॉल्व करेंगे इसको तो ट्वेल्व म्यू बराबर फिफ्टीन आ जाएगा और म्यू बराबर आ जाएगा फिफ्टीन बाई ट्वेल्व, यानी कि फाइव बाई फोर, और यही अपना क्या हो जाएगा आंसर।